तो ओल्रट गाईज, GTA YCity अपने टाइम का एक ऐसा गेम है जिससे हमारे काफि सारे बच्पन के उल्ड मेमोडिस चुड़ी हुई है और जातर GTA GAMERS GTA YCity से ही स्टार्ट किया था एंड टाइम के साथ गेम, एंड गेम के ग्राफिक से वह काफि ज़ादा आउटड़ेट हो चुकी है पर Mauders ने YCity के इतने सारे मोडस और ग्राफिक समॉडस वगरा क्रेट करके रखी है जिसे गेम, एंड गेम के ग्राफिक समॉड़ेंज हो जाएगी और आज के इस वुड़ के अंदर मैं आपको एक नहीं दो नहीं पूरे 10 ग्राफिक्स मॉड्स का बार में बताऊंगा वो भी टौप 10 के लिस्ट में मतलब वीडियो को आप जितना आगे तक देखती जाओंगे आपको उतनाई best बेश्ट ग्राफिक्स मॉड्स का बार में पता लगेगी तो वीडियो को बिल्कुल भी skip मत करना वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe कर देना ऐसे और भी मेज़र बेश को आगे देखने के लिए तो आल्राइट बात करें लिस्ट की सबसे पहले ग्राफिक्स मॉड की इस ग्राफिक्स मॉड का नाम है ENB Series for GTA Vice City V2 इस वाले ग्राफिक्स मॉड से गेम के अंदर की जो ब्राइटने से जो कलर है वो काफी जादा इंक्रीज हो जाती है इसे आपके गेम के अंदर की जो ओवराल ग्राफिक्स है वो काफी जादा आपको ब्राइटर दिखती है यह एक ENB ग्राफिक्स मॉड है यह आपकी लो एंड PC में भी आराम से प्लेवल रहती है और कम रिक्वारिमेंट्स में यह एक वन ऑफ दी बेस्ट ग्राफिक्स मॉड है और इस मॉड के बारे में अगर डिटेल में जाना है तो मेरा यह बाला वीडियो चेक आउट करो इसमें मैंने इस ग्राफिक्स मॉड की इंस्टॉलेशन भी दिखाई है और इसे के साथ जो नेक्स्ट मॉड है इसका नाम है प्रोजेक्ट 2D FX और यह मॉड गेम के अंदर की जो ग्राफिक्स है उसको ज़्यादा इंक्रीस तो नहीं करती है पर गेम के अंदर की जो लाइटिंग से उसको बिल्कुल इंक्रीस करके देती है क्योंकि सभी ग्राफिक्स मॉड गेम के अंदर की जो ग्राफिक्स है उसको इंहांस करती है पर यह मॉड गेम के अंदर की लाइटिंग को फोकस करती है और उसको बिल्कुल नेक्स्ट लिबल पे इंक्रीस करके देती है जिससे आपको draw distance भी काफी जादा बढ़ जाती है और lightings भी आपको काफी जादा better way में दिखती है और इसे के साथ next जो graphics mod है इसका नाम है GTF YCT IC Enhancer और ये भी एक ENV graphics mod है और इसमें graphics के साथ ही साथ आपको better reflections and काफी detailed shadows आपको game के अंदर देखने के लिए मिलेगी जिसे game हमारी काफी जादा realistic लगने लग जाएगी और हाँ इस graphics mod का size around 11 MB के आसपास है and सारे इस graphics mods का link आपो नीचे description पे मिल जाएगा आप easily जाके download कर सकते हो तो alright अभी बात करें एक one of the best graphics mods की and जिस mod का नाम है YCT Render X and यह graphics mod पुराने टाइम पे मेरा एक favorite graphics mod रहा है and इसमें graphics वो काफी जादा आपकी brighter बन जाती है and अभी आप game को notice करो पूरी colorful theme में हमारी game convert हो चुकी है and इस graphics mod में भी काफी सारे features है and इस mod की installation video भी मैंने अपने channel पे provide कर दिये आप चाहो तो उस video को भी check out करके इस mod को install कर सकते हो and अभी जो mod है इसका नाम है Vice Cry and यह एक ऐसा mod है जिसे हमारी Vice City game वो पूरी HD में convert हो जाती है इसे game के अंदर graphics, time cycles, visuals, textures and vegetation मतलब जो trees वेगरा है वो बिलकुल remaster करी जाती है and इस mod का size around 1.7 GB के आस पास है and इस mod को install करने के बाद आप कोई और graphics mod इसमें install करके combine करते हो तब जो graphics के output आपको मिलेगी वो बहुत ही जादा realistic and काफी जादा next level वाली होगी तो all right इसे के साथ बात करें एक और best E&B graphics mod की and इस mod का नाम है Natural Shadows and इस mod से game के अंदर की जो time cycle है and जो weather effect है वो आपके बिल्कुल natural and soft tones में convert हो जाती है तो overall gaming के अंदर की जो look है वो आपको बहुत ही जादा natural लिखती है and इसमें game के अंदर की जो brightness है वो भी काफी जादा maintain रहती है and इसे graphics भी overall look में काफी जादा बढ़िया provide करा दी है and इसके साथ अभी तक अपने वीडियो को like नहीं किया तो like कर दो and चाल को भी subscribe कर दो and अभी अगर आप GTA y city game को आज के जनरेशन के graphics पे convert करना चाहते हो तो इस mod को जरूर सो try करो and इस mod का नाम है y city renderook and यह काफी जादा impressive and काफी जादा realistic graphics mod है and आप gameplay के उपर देख सकते हो कितने सारे noticeable changes हमें game के अंदर देखने के लिए मिल रही है आपको बहुत ही जादा realistic and detailed आपको shadows वगरा गेम के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी and visuals shadows वगरा वह कफी जादा पहले सी improved है and इस mod पे lighting को काफी अच्छे से balance करके रखिए जैसे कि आप gameplay में देख सकते हो आपको थोड़ा पीसी भी थोड़ा अच्छा हुआ जाए क्योंकि रिक्वार्मेंट पर मैंने लिंक प्रोवाइट कर दिये चाहा तो आप चेक आउट कर सकते हो तो और राइट अभी हम बात करें अपने लिस्ट के टॉप थ्री बेस्ट ग्राफिक्स मॉड्स की इसका नाम है रेंडर एजटी ग्राफिक्स एंड यह पहली बार था जब वाइसीट गेम के अंदर एक काफी ज्यादा रिलिस्टिक दिखने वाली ग्राफिक्स मॉड्स हुई थी एंड यह मॉड्स अपने टाइम का एक वन आप दिबस्ट ग्राफिक्स मॉड्स थी एंड गेमपल में आप देख सकते हो कितने सारे नोटिसबिल चेंजेस आप स्काइप पे नोटिस करो कितने सारे रिलिस्टिक एंड डाइनमिक क्लाउड्स में देखने के लिए मिल रही है और जो वैदर एफेक्ट है वो तो और भी ज्यादा इंसेन है एंड यह ग्राफिक्स मॉ अपने नंबर 2 के ग्राफिक्स मॉड में यह कोई ग्राफिक्स मॉड नहीं है यह एक मैarts मॉड है जो और करती आपकी ग्राफिक्स मॉक्त आपकी घ्राइज केड़ ग्राफिक से लेके गेम के एनिमेशन, टाइम साइकल, वेदर्स, पूरी जो गेम प्ले है वो हमारी जीटेए 4 से सिमिलर बन चुकी है एंड इस मॉड को अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हो तो आप मेरा यह वाला वीडियो चेकाउट कर सकते हो इसमें मैंने वाइसटी रेज के उपर पूरी इंस्टॉलेशन प्रोवाइट करिये एंड इंस्टॉलेशन भी आपको दिखाएए तो चाहता आप इस वीडियो के बाद इसको चेकाउट कर सकते हो लिंक आप हो नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा तो अल्राइट इसके साथ हम आते हैं अपने नंबर वन के बेस्ट ग्राफिक्स मॉड पर एंड अगेन ये भी कोई ग्राफिक्स मॉड नहीं है ये भी वाइसटी रेज की तरह एक मैप मॉड है और इस मॉड का नाम है वाइस क्राइब यहां पर अभी आप सोच रहे हो कि तोड़ी दर पहले मैंने एक वाइस क्राइब मॉड के बारे में बुदाया था पर यह वाइस क्राइब बिल्कुल रिमास्टर्ड एक अलग मॉड है क्योंकि यह मॉड वर्क करती है आपके गेम के अंदर अभी अगर आपके पाई गेम इंस्टॉल है तब आप इस मॉड को स्थाइब चार नांद यह मॉड अभी के टाइम के ऊन अप दी बेस्ट समाँड है जिते फाइस सीटझी को आज के टाइम पैर इक्स्परिसट करने की साथ में इस मैप मॉड में वाय सिती के सारे रिल लोकेशन चारने इंटेर चिक्रो एंड एक्सिस कर सकते हो औरं अपने old memories को एक better graphics and gameplay के साथ enjoy कर सकते हो and अभी आप texture को notice करो वो कितनी ज्यादा detail में है और vegetation यानि के trees वो देखो कितनी ज्यादा beautiful और कितनी ज्यादा insane लग रही है हमारी game and आप मुझे फोटावर्ट से comment करके बताओ इन में से कौनसा mod आप install करने में ज्यादा excited हूँ और साथ में यह था आपका टॉप 10 बेस्ट वाइस सीटी की ग्राफिक्स मॉड्स एंड इन में से कौनसा ग्राफिक्स मॉड्स आपको सबसे ज्यादा realistic और सबसे ज्यादा impressive लगी है वो मुझे कमेंट करके बताओ और इन में से कौनसा यूड़ पे तुप के लिए टेक केर एंड गुड़ बाई